Rajasthan के पड़ोसी हरियाणा में रुझान और एग्जिट पोल के विपरीत भाजपा तीसरी बार सरकार बना चुकी है। हम पहले भी विश्लेषण में चर्चा करते रहे कि भाजपा कई बदलाव इस चुनाव के बाद करेगी, क्योंकि Rajasthan में अब उपचुनाव होने ही हैं। सात सीटें हो चुकी हैं, विधायक पाँच सांसद बन गए, dausa, Jhunjhunu, Khimsar, Chaurasi समेत पाँच विधायक जो है वो आ, सांसद बने हैं। और इसके अलावा अगर देखें तो दो विधायकों का निधन हुआ है, जिसमें रामगढ़ के विधायक जुबेर खान और सलूम्बर के विधायक। अब संगठन में विस्तार, युवा मोर्चा की सूची आती है, वापस चली जाती है। साथ ही भाजपा के सियासी गणित पे चर्चा शुरू हुई है कि भाजपा अब बाई इलेक्शन को लेकर क्या सोचेगी, कांग्रेस क्या सोचेगी, क्योंकि Rajasthan में ये जो सात सीटें हैं उसमें खींवसर और Jhunjhunu सीट पर जाट वोटर निर्णायक की भूमिका में हैं। भाजपा वहां एंटी जाट सेगमेंट के आधार पे सरकार बनाती है। ऐसे में जाट फैक्टर जो है इन विधानसभा उपचुनाव में किसे जीत दिलाएगा, क्योंकि दोनों ही पार्टियां यहाँ पे जाट प्रत्याशी खड़े करती हैं। सात सीटों पे जो उपचुनाव होने हैं हरियाणा के बाद में, इसको लेके अब नजरें Rajasthan के ताजा तरीन जो आला कमान है, सत्ता में भजन शर्मा, bhajanlal sharma और संगठन में मदन Madan Rathore. तो बड़ी चीज़ ये है क्योंकि हरियाणा के चुनावों से ये माना जा रहा था कि भाजपा की Jat voters के बीच पकड़ मजबूत है और उपचुनाव में इसका क्या असर हो सकता है, इस पे सारी चीज़ें चल रही थी, क्योंकि इन दो सीटों पे जाट वोटर्स जिस तरह से निर्णायक हैं, प्रभावी हैं, अब इन्हीं दो सीटों पे बहस है क्या जाट वोटर किसे जीत दिलाएगा, क्योंकि इन दोनों सीटों पर जाट वोटर में कांग्रेस का माहौल रहा है, साथ ही खींवसर वाले सीट पे hanuman beniwal. लेकिन अगर Jhunjhunu की पुरानी बात करें तो देखा जाए वहां एक बार उपचुनाव हुआ था तो उस वक्त राजपूत प्रत्याशी ने जीत दर्ज की, तो यह राजपूत बड़ी संख्या में है। Rajasthan में अल्पसंख्यक अगर कोई सांसद बना तो वो Jhunjhunu लोकसभा क्षेत्र से बना। कायम खानियों की बड़ी संख्या, बड़ी तादाद, राजपूत kayamkhani गठबंधन जो है और Rajendra Gudha की जो सक्रियता है खास करके Jhunjhunu इलाके में, उसने कई सारी चीजें जो है उलझा दी हैं। अब बड़ी चीज़ है कि सियासी समीकरण ये बदले हैं। उसके बाद satish poonia और राजेंद्र राठौड़ में राजेंद्र राठौड़ और satish poonia जो कि किस तरह से बड़ी जिम्मेदारी पाएंगे, बड़ी चीज़ है। साथ ही बड़ा सवाल है कि ashok gahlot कांग्रेस के दिग्गज नेता जो फिलहाल हरियाणा नहीं गए, बड़ा बड़ा उनका कोई प्रभावी काम नजर नहीं आया, उनका जो प्रचार है वो। अब उसमें यह है कि ashok gahlot की सियासी पारी को कांग्रेस किस तरीके से आगे ले जाएगी या इस पर फुल स्टॉप लगाएगी, सवाल है। लेकिन कांग्रेस अपने जो वरिष्ठ नेता हैं और खास करके ashok gahlot जैसे वरिष्ठ नेता जो कि प्रो पीपल प्रो पुअर योजनाएं लाने में अग्रणी रहे हैं, साथ ही पब्लिक के बीच उनकी एक अलग छवि है, यह सारी जो चीज़ है वो देखने वाली बात है कि क्या ashok gahlot की आगामी राजनीति रहेगी, satish poonia की क्या रहेगी, क्योंकि satish poonia जाट बहुल इलाकों में प्रचार में रहे, पार्टी के प्रभारी थे और उनके नेतृत्व में अगर हरियाणा भाजपा जीता है तो एक बड़ा उनको पद मिल सकता है, क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा उनको लेके क्या निर्णय ले सकते हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं satish poonia, खासा मेहनत करते हैं। राजेंद्र राठौड़ की भी खासी भूमिका पे बात करनी बनती है कि उन्हें भी नई जिम्मेदारी संगठन क्या देगा या सत्ता में कोई भागीदारी मिल सकती है, सारी चीज़ हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि हरियाणा चुनाव में ashok gahlot ने जो सीनियर ऑब्जर्वर के रूप में चुनावी रणनीति बनाई थी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ, और वो आश्वस्त भी थे उनका हरियाणा मॉडल Rajasthan में लागू करना और तमाम चीज़ें। लेकिन अब कांग्रेस जिस तरीके से हारी है वो ashok gahlot की स्थिति कमज़ोर वाली, क्योंकि खास करके राहुल गांधी बगावत वाले मामले को लेकर नाराज रहे हैं। अजय माकन, केसी वेणुगोपाल वहाँ तय कर दिए थे कि सीएम कौन तय करेगा, ये ऑब्जर्वर तय करेंगे। लेकिन जिस तरह से 25 सितंबर यहाँ हुआ, उसी तरीके से 8 अक्टूबर भी कांग्रेस के लिए ठीक मुफीद नहीं रहा। अब सारी चीज़ हैं कि अब कांग्रेस में सदारत कौन करेगा। हालांकि मारवाड़ वाले इलाके में उपचुनाव नहीं है, ऐसे में जिस इलाके में है वहां कांग्रेस के बड़े नेताओं में हरीश मीणा, Govind Singh Dotasra इन इलाकों में प्रभावी हैं। साथ ही ये सारी चीज़ें, क्योंकि ashok gahlot Rajasthan में कांग्रेस की कमजोर स्थिति को लेकर हमेशा निशाने पे आते रहे हैं, यहाँ तक कि वो लोकसभा चुनाव में बेटे वैभव गहलोत को भी नहीं जिता पाए। क्या पार्टी में उनकी अंदरूनी पकड़ कमजोर हुई या पार्टी उन्हें एक रेस्ट देगी या उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी? तो बड़ी चीज़ ये है कि अब भाजपा का शीर्ष नेतृत्व क्या निर्णय लेगा इस उपचुनाव को लेके, इस चुनाव के निर्णय के बाद, और कांग्रेस क्या निर्णय लेगी, बड़ी चीज़ है। ये सारी जो बातें हैं इसको लेके Rajasthan पे चर्चा शुरू हो गई है कि संगठन में Madan Rathore कब बदलाव करेंगे और जब बदलाव करेंगे तो कौन-कौन उसमें होगा, सत्ता में नया मंत्रिमंडल विस्तार, तमाम चीजें हरियाणा चुनाव पर टिकी हुई थी। BJP के लिए यहां गुड न्यूज आई है और इस गुड न्यूज के बाद में भाजपा इस गुड न्यूज को किस तरीके से जो है वो अब आगे की रणनीति में तय करेगी, क्योंकि भाजपा के समर्थकों में थोड़ा जोश है, उत्साह है और इनकी जो अभी का जो सेटअप फैक्टर रहा है उसको लेके भाजपा, क्योंकि जो मैं अग्निवीर वाला इशू कह रहा हूँ या किसानों वाला, वो खिमसर और झुंझुनू पे भी प्रभावी रहा है। किसानों वाले मुद्दे पे ही hanuman beniwal अलग हुए थे भाजपा से। अब भाजपा क्या इतर जाट वोटर जो हैं, जैसे कि हरियाणा में उनके लिए चीज़ें मुकम्मल हुई, हरियाणा में जिस तरह से भाजपा को जीत मिली, लगातार तीन बार भाजपा जो है वो आ, सरकार बनाने में पहली बार हरियाणा में कोई पार्टी सफल हुई तो भाजपा उसमें सफल रही है। ये सारी चीज़ें, क्योंकि भाजपा की अभी का जो नेतृत्व है वो ये तय करने में कि Rajasthan में वो पाँच साल, ये पाँच साल वाला नहीं चाहिए, यहाँ कुछ स्थायित्व, और स्थायित्व फिलहाल नजर नहीं आ रहा। कांग्रेस के विपक्ष प्रतिपक्ष जो है वो लगातार निशाने पे ले रहे हैं और सारी चीज़ें कि कांग्रेस और भाजपा के बीच यह जो इन सात सीटों को लेके, जहां एक पार्टी का जिक्र करना भी बनता है, चौरासी सीट पे प्रभावी जो पार्टी है भारत आदिवासी पार्टी, साथ ही वो चौरासी के अलावा सलूम्बर में भी वोट तोड़ेगी और सलूम्बर भी वो ये आश्वासन मान रहे हैं कि उनकी जैसी डिमांड है, नया प्रदेश, भील प्रदेश, हिंदू धर्म से अलग माहौल, इन सबको लेके जो उनकी डिमांड है उसको लेके सलूम्बर और चौरासी दोनों में आदिवासी वोट बैंक का सीधा। अब आदिवासी वोट बैंक dausa में भी एक जो है वहाँ भी एक बड़ी चीज़ है, dausa में जिस तरह से मुरारी लाल मीणा या devli uniyara सीट में भी, तो यहाँ आदिवासी और गुर्जर वोट बैंक एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। चूंकि ये जो पूर्वी Rajasthan और उत्तरी Rajasthan में सतीश सॉरी सचिन पायलट का एक गुट रहा है जिनका एक प्रभाव रहा है और ज़्यादातर वो इलाके हैं जहाँ चुनाव होने, सचिन पायलट का एक पकड़ माना जाता है। और जो सांसद बने हैं लोग, चाहे वो मुरारी लाल मीणा रहे हो, चाहे वो हरीश मीणा हो, चाहे वो जो तीसरे सांसद हैं Jhunjhunu से ब्रजेंद्र ओला, ये सभी लोग सचिन पायलट गुट के रूप में देख रहे हैं। तो कांग्रेस क्या करेगी, ashok gahlot या सचिन पायलट, या उभर रहे डोटासरा वहां एक कोई अलग अपनी छवि प्रस्तुत करने में सफल रहेंगे? चूंकि डोटासरा बीते एक दो साल में जिस तरीके से उन्होंने फटकारा जो कहते हैं, और ऐसा माना जा रहा है कि कांग्रेस के लोग जो फील गुड में थे कि अब बस सरकार बन चुकी है, साठ सीटें आ रही है, सीएम कौन बनेगा, लोग मत्था टेकने लगे थे मंदिरों पे, देवरों पे। उसी बीच एक अनौपचारिक बातचीत में इशारा आता है कि चीज़ें वैसे मुकम्मल हुई नहीं जैसे होनी थी। भाजपा के जो वोटर हैं या भाजपा के जो कार्यप्रणाली वो शांत और खामोश रही और हल्ला ज़्यादा हुआ कांग्रेस की ओर से, वो हल्ला हार की वजह बन गया। एक सेगमेंट का, पर्टिकुलरली सेगमेंट का वोट बैंक जो है वो अगेंस्ट खड़ा हुआ और बड़े प्रभावी तरीके से वो वोटर खामोश रह के चुपचाप डाल के कांग्रेस के अगेंस्ट वोट डाल आया। और जो माहौल था उस माहौल में, अब इस माहौल को क्या कांग्रेस हरियाणा में भी पाँच साल बनाए रख पाएगी, और Rajasthan में इस, इस जीत के बाद भाजपा के पक्ष में जो माहौल बना है उससे क्या आ, सारी चीज़ें जो है वो भाजपा के पक्ष में आएंगी। ये तमाम चीज़ें हैं जिससे Rajasthan की राजनीति इफेक्ट कर रही है हरियाणा इलेक्शन के बाद। तो जैसा मैं बता रहा था कि आ, सारी चीज़ें कि इस इलेक्शन के बाद सीधे तौर पे सीधे तौर पे एक चीज़ तो ये होगी कि Rajasthan में सत्ता और संगठन में बदलाव होगा। क्या होगा? हरियाणा की जीत अगर हार होती तो अलग चीज़ें होती, जीत हुई हैं, तमाम चीज़ें। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।